कि सभी को नमस्कार मेकेनिक्स इंस्ट्टूट के यूटूब चेनल पर आप सभी का स्वागत है अगला क्यूशन आपका है जिसमें आप निकालेगे स्केट्रिंग पोटेंशियल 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 हो जाता है जिसे एक क्यूशन मैं लिख दिया केल्कुलेट टोटल पोटेंशियल पोटेंशियल को इस तरीके से डिफाइन कर रखा है यू और की वेल्यू मैनेस यू नौ टैप और आगले दें एरी जन के लिए और यूँ आ इकवल टू जीडो है और आगले दें एरी जन के लिए और यू नौ की वेल्यू ग्रेंशियल ये आपको फूशन दे रखा है माइनस यह वेल्यू अगर मैं लूँ तो आर लेज देने एपे तो इसकी वेल्यू है माइनस यू नो ठीक है और आर गरेटर देने एपे कितनी इसकी वेल्यू जीरू है ठीक है तो वही चीज हमने लिखी है तो इस पोटेंशन से जब पास होगा तो हम अलग-अलग रीजन मे और एक इस रिजन में रेडियल इक्वेशन को हम दीशस करते हैं चलिए तो क्या हो जानेगा आपके पास लेट्स कंसिडर यह तो देरेफाइट निपी हम लिख रहे हैं लेट्स कंसिडर देश्पेरिकल अट्रेक्टिव स्क्वार्वेल पोटेंशियल अट्रेक्टिव स्क्वार्वेल पोटेंशियल इस गीवनबाइट इस गीवनबाइट क्या होगा देखी आपके पास यू आर है वह आपको इस तरीके से दे रखा है माइनस यू नोट दे रखा है और लेज़ दे रिजन के लिए और 0 दे रखा है R greater than A region के लिए यह आपके पास UR की value है ठीक है इतना आपको पता है अब आप क्या करेंगे Let's consider हमें low energy skating लेनी है मतलब L equal to 0 Let's consider the particle Let's consider the particles have low energy such that such that L equal to 0 components such that L equal to 0 components contribute in scattering ठीक है L equal to 0 component यह आपकी skatering में contribute करते है और क्या हो जाएगे and also consider that consider that the depth of potential यह जो depth है the depth of potential is small potential is small एक चीज़ देखो कई जिए आपको तो में इस क्यूशन के दो format बनेगे ऐसा यह क्यूशन आगे और आएगा पूशन करेंगे ठीक है तो चलिए क्या हो जाएगा आपके पास क्यूशन के ग्यूंज आपके ज़ेंगे इस इस एक हैं और यह the radial strodinger equation for r less than a kd r less than a kd radial strodinger equation ले रहें क्या होज़ेगा d2u l plus k square minus l l plus 1 over r square minus two mu होता है ना आपके यहाँ पर m ले रहे हैं यहाँ भी लिख सकते हो अगर आपको mask mu दे रिखा तो नहीं भी दे रिखा तो mu लिख सकते हो 2m लिखते हैं चलो हम confusion नहीं हो इसलिए मैं mt गया है mu use में ले रहा हूं यहाँ पर mt गया है मैं क्या ले रहा हूं mu use में ले रहा हूं 2m u r over h square u l r equal to 0 यह थाप के पास ठीक है आपको पता किस के लिख सकते हैं for l equal to 0 और आपके value भी रख दीजिए यहाँ पर u r क्या है and u r की value है minus u round for किस reason के लिए r less than 1 तो value रखेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा d2 u note होगा d2 u note होगा इस new note को मैं यू लिख रहा हूं ठीक है ना plus k square l की जिए 0 रखोंके तो यह cut जाएगा minus 2 mu u note u r की value minus u note तो यह क्या हो जाएगा लेटर k1 square equal to मान लिया आपने 2 mu u note over h कर तो आपके पास क्या गया d2 u over dr square plus k square plus k note square इसको k note square मान लिया u equal to 0 ठीक है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ d2 u over dr square plus इसको k1 square नाम दे दिया मैंने equal to 0 where k1 square क्या है k note square plus k square ठीक है वैसे इस k note की value बहुत कम होती है तो हम आगे यूज में लेंगे ठीक है इसका solution क्या होजएगा the solution of this equation क्या होगा इसका solution क्या होगा आपके पास u r equal to a sin k r plus b cos k r ठीक है यह होता है आपके पास वोई boundary condition यूज में लेंगे using boundary condition कि वही बात है एंट r tends to 0 के लिए u r tends to 0 तो वहां से क्या जाएगा पहले भी निकाला है यह आपके पास अगया आप यही इक्वेशन आप इसके लिए निकालेंगे फोर और ग्रेटर देन एक लिए तो देखिए उसके लिए क्या होजाएगा फोर और ग्रेटर देन एक लिए यही चीज निकाले तो क्या हो जाएगा उसके लिए d2u over dr square l equal to 0 के लिए दिशिस करना हूं सीधा तो l वाला ट्रम तो 0 k square minus 2 mu u over h square और u की value r greater देने के लिए कितनी होती है 0 तो into 0 u equal to 0 तो यह ट्रम हट रहा d2u over dr square ठीक है प्लस क्या बचा k square u equal to 0 solution of this equation क्या हो जाएगा solution of this equation जब इस region को पार करके जाएगा तो solution क्या हो जाएगा u r equal to c sin kr यह होगा प्लस delta note यहाँ पे delta note क्या है phase shift है where delta note is phase shift इतनी चीज हम बार बार करते आए हैं वो ही format है कोई दिक्कत नहीं है अब हम क्या करेंगे at r equal to a पर बात करेंगे तो r equal to a पर इस ने कुछ भी define नहीं कर रहा तो हम सिर्थी boundary condition लगाएगे at r equal to a using boundary condition और वो boundary condition क्या होगी r equal to a solution और रेडियल एक्वेशन और देरिवेटीव जाओ देर डेरिवेटीव मस्ट भी इक्वल मतलग कौन से ही रीजन से आप चले जाए और लेस देर एसे आपर आर इक्वेशन टू और थ्री में रखो तो यहां से क्या होगा a sin k a equal to इस तरफ क्या हो जाएगा sorry k1 आ रहाएगा है क्योंकि यहां पर k1 था ना उसमें हार k1 square u था तो यह देख लेना a sin k1 a equal to इधर क्या है c sin k a plus delta नोट एक तो यह आ गया है ठीक है अब इनका डेरिवेटीव भी बराबर होगा तो इसका क्या होगा k a cos k1 r और r equal to a पर डिसेश करना तो r किज गए a लिख दिया और यहां से क्या होगा k c cos k a plus delta नोट यह हमने रख दिये दोनों बेजू equation number 2,3,4 जो भी है यह 4 यह 5 अब हम क्या करेंगे इस 4 में 5 कर डिवाइड करते है equation 4 divided by equation 5 ऐसा क्यों करते हैं क्योंकि हमें फेजशिफ्ट निकालना होता है और फेजशिफ्ट निकालने का हमारे पास यही method है हम device करके निकालते हैं तो इसमें इसका भाग दें तो a से यह कट गया क्या बचा sin k a और post k और क्या बचा 10 k वर a ओवर k फिकाना यह के बनी तो आएगा बात इक्वल टू यहां से सी सी कट गया साइन के यह क्या हो गया 10 k a प्लस डेल्टा नोट ओवर k यह value बस गई आपके पास तो यहां से देखो क्या गया 10 k a प्लस डेल्टा नोट इक्वल टू इसको इधर बेज़ दो k ओवर k वन 10 k वन a यह value अगई अब इस 10 a प्लस डी को खोलो जैसे फीछे वाले एक्जामपल में हमने किया था उसी तरीके से वहां पे 4 को खोलना रहता है यहां पे 10 को खोलना है कैसे खुलेगा वही 10 a प्लस डी आपके पास चलिए देखते हैं क्या होता है 10 a प्लस डी का फॉर्मूला तो यह हो जाएगा आपके पास 10 k1 a 10 डेल्टा नोट ओवर 1 माइनस 10 k1 a 10 डेल्टा नोट यह 10 k1 a प्लस डेल्टा नोट फॉर्मूला लगा दिया हमने इक्वेस्टू क्या हो जाएगा k over k1 10 k1 a ठीक है तो यहां से देखो 10 डेल्टा नोट के ट्रंग को एक तरफ ले लो तो 10 डेल्टा नोट का एक ट्रंग तो यह हो गया k1 10 डेल्टा नोट यह बच गया इसको मार के देजूँगा दूसरा क्या हो गया यह माइनस उदर गया तो माइनस का इधना आए रहे प्लस का हो जाएगा मैं एक बाद पूरा ही multiply कर देता हो आपको समझ में आजाए जगी यह क्या हो गया k1 10 k1a फ्लस k1 10 डेल्टा नोट इकोई टू क्या गया k10 k1a वन से multiply गया तो यह माइनस क्या हो गया 10 ka है यह देखो यह रंती मत करना ठीक है यह 10 ka और यह ठीक है यह हो गया आपके पास ही हो गया 10 k1a 10 ka 10 डेल्टा नोट अम 10 डेल्टा नोट वा लेटर में एक तरफ लेलो एक तो यह रहा k1 10 डेल्टा नोट इस माइनस वाले कोई दर लाओ 10 k1a 10 ka 10 डेल्टा नोट बाकी को उधर बेर दो उधर क्या है k1 10 k1a minus k1 10 k1a ठीक है भी तो यह क्या हो जाएगा यहां से 10 डेल्टा नोट कोमन लेलो यह बचा k1 minus 10 k1a 10 ka equal to k 10 k1a minus k1 10 ka तो यहां से 10 डेल्टा नोट आला है आपके पास ठीक है क्या है 10 k1a minus k1 10 ka over k1 minus 10 k1a 10 ka यह आपके पास 10 डेल्टा नोट आला है है तो नोट देखिए क्या हो जाएगा आपके पास लोट देखिए की बात करनी का मतलब यह है यहां पर के आपको पता है कि आप क्या लिखते हो to me over x2 लिखते हो इसको लो करना है वह इनरजी को करना है तो के भी कम होगा के कम होगा तो इसका मतलब क्या हो गया for since energy is low के पास सो के एक लेज देन बहुत कांः होगा के एंड और ऑल्सो पोटेंशियल इस से लोग पोटेंशियलीज से लोग गांद देंगे अपने शुरू में लिखा था कि यू है वो very small potential है यू नोट जो है ठीक है ना तो potential इसका मतलब यह हुआ हम इसको k1a को भी approximate क्या मानेंगे approximate equal to मानेंगे k0a भई वैसे k1 square क्या था k0 square plus k square था तो इसको क्या करेंगे हम यह बहुत कम होने की बज़े से k1 square k0 square के बराबर मान लेंगे तो k1 k0 के बराबर हो जाएगा समझ गए यह हमने माना है अगर हमें ऐसा consideration नहीं करें तब क्या हो यह हम करेंगे इसी से रिलेट करेंगा तोपिक रेजोनेंस स्केट्रिंग इसी से आएगा अगर हम उसमें ऐसा consideration नहीं करें तो क्या करेंगे ठीक है इतनी बात समझ गए तो यहाँ पर यह वेल्यू रखें तो यह अभी रखनी नहीं है इसको नहीं रखना अभी हमने बताया आग कि आगे हम यह उजमें लेंगे बहुत आगे उजमें लेंगे अभी तो हम यहाँ उजमें लेने वाले तो यह क्या होजेगा तेल्टा मौनटिक कोल टू के कि अ तेंक वन ए माइनस के वन और टेन के एग इज़े क्या लिख सकते है अपन भाई देखिए के एग बहुत स्मॉल है के एग आपके पास स्मॉल है तो तेन थिटा क्या होगा स्मॉल के लिए तेन थिटा होता है साइन थिटा और कोस थिटा आपको पताएं स्मॉल एंगल के लिए साइन फिटा किसके बराबर होता है फिटा के और कोज फिटा किसके बराबर होता है वनके तो टेन फिटा लगबक किसके बराबर होगा फिटा की तो कहने का मतलब मैं यहां पर लिख देता हूं तो इस केस में आपके पास टेन के एक अब देखो एक चीज और भी इसको मैं हटा रहूं ये चीज देखना इसको समझना सिंस आपके पास के अधार है बेरी मतले स्थे सब्सक्राइब तो देखो इसमें यह किसके बराबर होगा एक बराबर होगा यह बहुत चोटा है यह बहुत चोटा है एक से बहुत चोटी एक पिर से बहुत चोटी वैली तो और भी चोटी वैली आएगी कहने का मसलब क्या हो जाएगा तेन के वन ए और टेन के को हम नेगलीजीबल मान सकते हैं यहाँ पर ठीक है ना नहीं मालेंगे कब जब हम अगला टोपिक में रेजलेंस इसकेटरिंग में इसको डिशेच करें यहाँ पर जो चीजे माननी पड़ रही है तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आपके पास बहुत है इसको लेगलेट कर दिया दो एक केटर आफ से पास तो टेन इल्टा नोट किया आ गया को एक केटर्ण केवन ए माइनस एवन के ओवर केबल यह वेल्यू आपके पास अब देखो इसको यह माना है सब को स्मोल एंगल इंगल माना है जब आपके पास यह सारे स्मॉल एंगल के लिए टेन डेल्टा नोट को भी अप्रोक्षिमेट किसके इक वल माल सकते हैं तो यह डेल्टा नोट क्या रहा है कि यह करने पर है इसा होगा नहीं कब जब हम रेजोनेंस स्केटरिंग में यह केश डीशस करेंगे हैं चलिए आगे हम बात करें भी अब किनिकालना में आपने अपने को टोटल स्केटरिंग रोज सेक्षन टोटल इसकेटरिंग रोज सेक्षन देखें वाई, क्या होगा total scattering तरो सेक्षन, आपको पता है L equal to 0 for S wave for S wave scattering, मतलब L equal to 0 उसके लिए sigma T क्या होता है 4 pi over k square sine square delta delta note की value यह है आपको पता है, delta note very small is very small तो sine delta note कि इसके बराबर होगा, delta note के तो sine square delta note कि इसके बराबर होगा, delta note square के तो इसको आप क्या लिख सकते हैं 4 pi over k square delta note approximate बराबर ठीक है, तो delta note square की value उसके square कर दो तो sigma T क्या रहा 4 pi over k square k 10 k1 a minus k1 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 over k1 का whole square, आभी थोड़े देर पहले मैंने बताया था, potential in cell वहाँ पे हमने k1 a को approximate इसके बराबर माना था k note a के, तो वह भी लिख दो यहाँ पे, 4 pi over k square k, 10 k note a minus k note k a, अकोन में k note ठीक है, और एक चीज़ और a square आप उपर निचे मंटिप्लाई कर दो, फोर इसका होली square ना, तो a square उपर निचे मंटिप्लाई कर दो, तो यह क्या हो जाएगा, यहाँ पे a square over यह k square है, तो a square मतलब, उपर तो यह मैंने a square लिख दिया, और holy square में square करता ही यह हो गया, अगर k square कट रहा है, तो काट दो, k square कट रहा है गया, के इसमें भी यह, इसमें भी बिल्कुल कट रहा है, sigma t क्या हो गया, 4 pi a square 10, k naught a, minus k naught a, over k naught a का holy square, यह आगया आपके पास, कई बार group में यह पूछ लेता है, कई बार यह पूछ लेता है, तो आपको group के coding चलना है, और यहां से आपको साथ साथ यह भी दिख रहा है, क्या total skatering cross section में कहीं पे भी energy आ रही है, तो energy पे depend नहीं करता है, ओके यह आपके पास आ गया, total skatering cross section, inverse square wheel potential के लिए, अब हम repulsive, attractive square wheel potential हो गया, अब हम repulsive square wheel potential के लिए dishes करेंगी, उसमें ही, और इसमें देखना क्या फर्क होगा, यहां पे देखो, जहां पे यह value आई है ना, इसमें 10k note एक इज गया है, क्योंकि इसमें देखो, minus u note था potential, उसमें plus u note हो जाएगा, इसमें 10k note एक इज गया है, उसमें रख दो, iota 10k note की, बस इतना ही change करना और कुछ नहीं करना, चलो देखते हैं निकालके हम इसको अलग से, तो हम next जो fusion है, वो डिसेज करने वाले, scattering from repulsive square wave potential, और hard despair, दोनों में क्या difference है देखो, square wave potential है आपके पास, जैसे आपने कोई, आपने यह incident waves है, दोनों को समझना पहले तो दोनों में, यह किसी इस target के, यह आपका spherical, इसका potential region है, जिसमें यह r less than a पे अलग potential है, r greater than a पे तो 0 है, दोनों के लिए, ठीक है, और attractive में भी 0 था, inside attractive में यहाँ पे minus you note potential था, repulsive में क्या हो जाएगा, इसके incident potential हो जाएगा, यू note, ठीक है, इस spare की, r less than a region में कितना potential हो जाएगा, यू note, ठीक है, अब बात करें हम hard spare की, ये spare hard कब बोला जाएगा, जब इस region के अंदर, इस region के अंदर क्या होगा, potential हो infinite होगा, यू note की value क्या होगी, infinite, तो पहले हम, minus you note के case के लिए, attractive वाले के लिए निकाला है, उससे हम plus you note करके निकाल लेंगे, repulsive के लिए, और वो निकालने के बाद, you note की जगयापन क्या limit लगा जाएगे, limit you note tends to infinite, तो हमारे पास hard spare के लिए आजाएगा, तो क्या attractive, square well potential से क्या मतलब है, repulsive से क्या मतलब है, hard spare से क्या मतलब है, clear हो जाना जाएगे, तो इससे question देखो, क्या पूछा है फिर इसने, question ये पूछा गया है, दो question है आपके पास, पहला है, determine the low energy scattering cross section, from a repulsive square well potential, ठीक है, repulsive square well potential के लिए, इसके बराबर आएगा या नहीं आएगा, ये हमें चेक करना है, ठीक है, second question में भी, discuss the hard spare scattering, वहाँ पे क्या था, repulsive, repulsive मतलब, you note potential लेना है, inside the region, और hard spare मतलब, you note को tends to क्या कर देना, infinite, बस इतना change है, और इसमें भी वही चेक करना है, कि compare it, discuss the hard scale scattering, using partial wave method, low energy और high energy, इसकी दोनों पे dishes करनी है, और classical digits के साथ, इसकी comparison करनी है, चलिए, तो पहले हम, dishes करते हैं, repulsive square wave potential के लिए, तो देखिए, पहले पहले, तो पहले हमें याजिछ सकरना है, 4, attractive square wave potential, attractive square wave potential, the total scattering across section, the total scattering across section, इस गीवन वाई कितना आया था देको सिग्मा टी आपके पास आया था यार तो फोर पाई एस्वेर टेन के नोट ए माइनस के नोट ए ओवर के नोट ए का होल इस पर एक्वेस्टन नमबर बन ठीक है यह कब था जब आपके पास यह पोटेंशल था यू आर इकोएट टू माइनस यू नोट आर लेज देट एवीजन में और जीरो क्या था आर ग्रेटर देन एवीजन यह तब आया था अब क्या कर रहे है अपन एंड रिपल्सिव कि स्क्वाइर वेल पोटेंशियल इत डिफाइंड वाई कैसे डिफाइंड करते हैं आप उसको यू आर एकोएट टू क्या करते हैं यू नोट तो हो गया आर लेज देन एपे और जीरो हो गया आर ग्रेटर देने एपे मतलब पोटेंशल में माइनस का फरक आया है तो हम क्या करेंगे इसके अंदर वी रिपलेस के नोट ए बाई आयोटा के नोट ए इन इक्वेशन वन इस माइनस का डिफ्रेंस अपने आप कवर हो जाएगा यह अट्रेक्टिश इस रिपल्सिव में चेंज हो जाएगा जब आ और यहां से क्या जाएगा सिगमाटी टीफोर पाई एस को आउटा मत-पोमन ले रहा हूं तो यहां पे बच गया यहां पे दो के नोटे नीचे से बीड़ टे लिए कट रहा तो क्या बचले हैं यांपर टेन के नोट ए ओवर आयोटा माइनस के नोट ए अपोन में के नोट ए का होली स्क्वेर आयोटा जो कोमल लिया था वो उपर निचे से कट गया अब देखो 10 आयोटा के नोट ए ओवर आयोटा आपके पास होता है 10 हाइपरमालिक के नोट ए के बराबर तो वो रख दीजिए तो सिगमा टी के नोट ए का होली स्क्वेर अब हम बात करें अगर मैं इस यू नोट की इंफाइनाइट कर दूँ तब आपके पास क्या हो तब देखिए किसकी बात कर रहे हैं हम हार्ड पोटेंशल की फोल दे हार्ड इस पेर for the hard spare potential is the form is of the form form क्या होती है इसमें यू आर उसमें तो यू नोट था है आहां पे इसमें उसमें तो यू नोट था है we can obtain hence we can obtain the low energy scattering low energy scattering cross section cross section for hard sphere using limit using limit कौन सी limit देखी यू नोट आपको infinite करना है वहाँ पर यू नोट था है यहाँ पर infinite है जब यू नोट था तब यह आया अगर मैं यू नोट की limit क्या कर दूँ इन्फाइनाइट कर दूँ अब आपको पता है के नोट स्क्वाइर आपने क्या माना था 2μ यू नोट ओवर इसको माना था जब के नोट आपने इसको माना था ठीक है यह इसको माना था इसकी पावर वन बाइट जब यू नोट infinite होगा तो के नोट infinite होगा या नहीं हो वह यह infinite है आप आप आपको करो इनफाइनाइट आजाएगा तो के नोट की लिमिट क्या लेनी आपको इनफाइनाइट लेनी है यहाँ तो यूजी इक्विएशन टू एक्विएशन टू हाई एनर्जी लिमिट पर कलवर्ट हो जाएगा यहाँ ठीक है सिग्मा-टी हाड इस पेर की बात कर रहे हैं पर 10 k0 a hypervolic a minus k0 a over k0 a अब देखो limit x tends to infinite 10 hypervolic x क्या होता है limit x tends to infinite 10 hypervolic x क्या होता है e की power x minus e की power minus x e की power x minus e की power minus x x equal to infinite लिखो limit लगा दो 1 आएगा तो इसकी ज़्गा अब क्या रिख सकते हैं सिग्मा टी उपल टू लिमिट अभी सिर्फ पर लिमिट लगाई है इन पर नहीं लगाई है इसलिए मैं लिमिट नहीं अटा रहा हूं अब देखिए नीचे वाले के नोट एका भाग देदो लिमिट सोल करने का तरीका आपको आता यह लिमिट के नोट टेंज टू इंफाइनाइट फोर पाई एस्वेर यह हो गया 1 ओवर के नोट ए माइनस 1 का होल स्काइर आप लिमिट रख दो के नोट की वैलोई आप इंफाइनाइट रखोंगी तो 1 ओवर इंफाइनाइट 0 हो minus 1 minus 1 स्कूर प्लस 1 तो सिक माटी क्या फोर पाइए स्कूर पर एक्वेशन नम्मर थी अब आप देखो क्लासिकल स्केटरिंग में इसकी वेल्यों होती है पाइए स्कूर ठीक है सिक माटीकी और यहां पे आ रहा है क्लासिकल रिजेट के इतना टाइम आता रहे है तो हम कह सकते हैं है तो टोटल स्केट्रिंग क्रोस सेक्षन और लोग एनर्जी लिमिट इस फोर टाइम्स तू दे क्लासिकल रिजेट क्लासिकल रिजेट और जो की क्या होता है पाई एस्पैर यह तो वही लोग एनर्जी लिमिट की बात अब हम बात करें हाई एनर्जी लिमिट पे क्या है पाई एस्पैर आएगा या नहीं आएगा चेक करें हाई एनर्जी लिमिट का मतलब है देखो लोग एनर्जी लिमिट में सिर्फ हम एल इक्वेल टू जिरो ले रहे थे और हाई एनर्जी लिमिट का मतलब सिक्मा जी का लेकिन वह यूज में लेकिन वह यूज में लेने से पहले हमें कहां से कहां तक तक लेना पड़ेगा जो कि हमने पार्चियल वैदालिसिस में डिशस किया था शुरूई-शुरू में कि तो कि यहां पर हम पर हम क्यालेंगे एक लेंगे देखे चेक करते ही है हाई एनर्जी लिमिट की बात करते है हाई एनर्जी लिमिट क्या होगा इस लिमिट में इस लिमिट में यह होगा कि हम लार्जेस्ट एल वेल्यू निकालेंगे लार्जेस्ट एल वेल्यू देट कंट्रिब्यूट तो इस केट्रिंग इस गीवन बाई एल मेक्सिमम और वैसे तो वेल्यू होती है इस लिमिट माल लिया तो यह क्या हो जाएगी एक आपके पास कि देएर फूर को टोटल स्केट्रिंग रो सेक्षन क्या होगा फोर पाई ओवर के स्वेट थीक है समेशन एल इकोई टू जीरो टू एल मेक्सिमम ओके मतलब एल इकोई टू पर डेल्टा नोट कुछाएगा ऐल इकोई टू पर डेल्टा टू कुछ आएगा अलग-अलग वेल्यू आने की वजाए हम क्या आपके सबका एवरेज ले लेंगे तो मंद्री देता हूं कि इफ दपेज shift are completely random completely random then we replace we replace sin square delta l by its average value by its average value average value क्या होती है sin square theta delta l k average value क्या होती हुआ 1 by 2 तो यह रख देंगे आप यहांपे sigma t 4 pi over k square और high energy limit की बात कर रहे हैं तो sigma t भी किसमें निकाल रहे हैं इसके लिए आप sigma t किसमें निकाल रहे हैं k face to infinite पे तो मैं last में लिखूँगा यह किसमें निकाल रहे है high energy limit मतलब k की value infinite की तरफ जा रहे है high energy का मतलब रहे ही तो हुआ और l equal to 0 to l maximum की value क्या थी a k और यह हो गए आपके पास 2 l plus 1 इसकी value 1 by 2 यह 1 by 2 से 2 गट गया तो क्या है आपके पास 2 pi over k square summation l equal to 0 a k एक तो 2 l plus summation l equal to 0 2 a k एक 1 ठीक है आपके पास summation को मैंने अलग-अलग हो दिया और यह 2 इदर भाग में ले आए चलिए आपके पास आगे देखे क्या हो जाएगा sigma t और limit यह रखनी क्या होगा है 2 pi over k square यहाँ पे l equal to 0 2 को तो बाहर ले लो summation l की value क्या होती है l l plus 1 और l की value कहां से कहां तक है 1 k तो यह क्या हो जाएगी 1 k और 1 k plus 1 यह हो गया इसका काम आगे देखो 1 1 का मतलब है first step और last step रखना है यह क्या हो जाएगा आपके पास 1 k plus 1 जो value हो जाएगी आपके पास l summation 1 summation 1 की value यह होती है आपके पास l plus 1 ठीक है तो यह आगे आपके पास चलिए sigma t क्या रहा 2 pi over k square ठीक है और अब उन में 2 भी दोती है l l plus 1 by 2 यह 2 से 2 गट गया k plus 1 इसके और इसमें common ले लो k a plus 1 common ले लिया मैंने यहाँ पे बचा k a और आगे में पूरा common आगया तो plus 1 तो यह आगया आपके पास sigma t equal to limit लगी विए k tends to infinite बार बार बता रहो मैं ठीक है ना 2 pi over k square इसको क्या लिख दें k square a square plus 1 का square plus 2 k a whole square खोल दिया मैंने ठीक है k square common ले के बार नहीं कर लो और limit अपलाई कर दो देखें क्या जाएगा sigma t limit कहां से कहां तक है k tends to infinite equal to 2 pi over k square k square बार लिया तो k square कट गया a square plus 1 over k square plus 2 a 1 के कट गया यह बच गया और इसकी limit लगी विया आपके पास k tends to infinite limit रख दो तो क्या गया sigma t आपके पास limit रखेंगे तो यह a square बच जाएगा कि यह infinite रखेंगी यह 0 इस पे infinite रखेंगी यह 0 दोनों 0 गये तो क्या गया 2 pi a square low energy limit में आ रहा था 4 pi a square और high energy limit में कितना आ रहा है 2 pi a square आप भी उसका दुबूना दो आईदा है तो क्या लिखेंगे hence the scattering row section row section in high energy limit high energy limit is two times greater than two times greater than classical value अब आपको यह दिमाग लगाना कि सरीए ज्यादा क्यों आ रहा है classical value classical skating में pi a square आ रहा था और इस skating में high energy पे 2 pi a square low energy पे 4 pi a square इतना ज्यादा क्यों आ रहा reason है उसका reason यह है कि classical में हम particle nature की बात करते wave nature की बात नहीं करते जब wave nature की बात नहीं करते तो हम diffraction की बात नहीं करते interference की बात नहीं करते और constructive interference के कारण cross section बढ़ जाता है उसका तो यह region है तो मैं लिख देता हूँ this discrepancy the discrepancy मतलब यह विबेद देता है प्रेंस देक्रों सक्षेक्शन इन फ्लासिकल फ्लासिकल विजेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् भिखरक्षेंट अरॉंड इफ्रेक्षेंट अरॉंड बैक यह का सेल उसलिव गेशा केल ऑनपसाइट लूदी इस पयर वीर स्ट्रत विख यह लीर्ट सूकू निया ध्यूर को से भी मीडें स्सक्राइब को इसकी वज़सेक्शन में गया क्लासिकल रिजल से डीता है Beach इनर्जी पर च्यारवना देता है तो यह आपके क्यूशन हो गया इससे अब हम नेक्स क्यूशन में डिसेश करें रेजोनेंस स्केटरिंग जो की अट्रेक्टिव स्क्वाइर वेल पोटेंशल से निकालेंगे जहां पर हमने वो कंसिड्रेशन किया था उसको नेगलेक्ट करत नहीं पुर्णेंस इसकेटरिंग क्या होता उसकी इनर्जी कितनी आती है वह सारी चीजे चेक करने वाले हैं ठीक है करने दूद करें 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 करें